नमस्कार मैं हूँ प्रदीव साल्दी और आप देख रहे हैं GSS News इस वक्त मैं सुरज कुड मेले में मौझूद हूँ जो कि आप जानते हैं फईदबाद में हैं आईए हम आपको रूबरू करवाते हैं एक ध्यान कक्स यानी की एक meditation साधना से जुड़ा हुआ कुछ है अब ह नाव अंकिता नारंग्या और हम सब सत्यूग दर्शन ट्रस्ट फरीदाबाद के वॉलेंटियर्ज है अब सब्सक्राइब कब से यह जो है गोवर्मेंट से ओथ्राइज हूआ है यह 1995 12 जुलाई 1995 में ट्रस्ट वाना इस त्रस्ट का मोटिव है कि यह अध्यात्मिक रूप से सहरी लिक रूप से मान्सिक रूप से जो भी गिरावट समाज में ऐया गई है उसका उठान करना सब्सक्राइब कि एक बार इसे दिखा दी आजये पोस्टर को तो यह फ़हीदाबाद में कौन सी पर है मौझण यह ग्रेटर फरीदाबाद में सेक्टरेट भूपानी गाउं है उसमें स्थित है यह ट्रस्ट जो है सत्युक्रशन ट्रस्ट वहाँ पर है उन्हीं के कैंपस में ध्यानकक्ष स्थित है अभी फिलहाल जो जैसे कि आप लोग अभी इसको लेकर यहां पर सोचकुन मेले में आये हैं तो वाट इसको प्रमूट करना या लोगों में मानफ्ता को दर्साना जो चीज़ें वो थोड़ा सा आप हमाई दर्सों को उससे बता सकते हैं तो हम लोग यहां पर इस अवेरनेस को क्रीएट करने के लिए आए हैं कि हम सब इंसान है, मानव हैं तो हम सभी का पहला धर्म हने मानफ्ता तो हम उसे अपनाना है हम सभी के अंदर इश्वर ने वो इश्वर ये जो गुण है एक इंसान में होने चहिए कि तो इन गुणों से इश्वन ने हमको भेजा है अंदर पर जरूरत है हमें उन्हें पहचानने की उन गुणों को तो उसकी अवेरनेस के लिए हम यहां पर आए है जो ध्यान कक्ष कुला है वहां से एक अच्छा इंसान कैसे बना जाए मानफता में कैसे ढला जाए यह संदेश दिया जाता है जैसे कि आप जानते हैं कि आज कल मेट्रो दौर चल रहा है हर कोई भागम भाग में लगा हुआ है जल्दी पैसा कमाना जल्दी अमीर बनना है मुझे डॉक्टर बना है इस तरीके तो लोहों के पास अध्यात्मिक तौर पे जाने के लिए कोई टाईम ही नह कही ते हम लिए असप रही जिए form चुर्ण पर नहींआ काही और में ल握 को भाद करिया Самहा प्रकेक 16ा का में का मंदें 2 टो का ड़ा मनंदील जब करते हूं छाईनों सिर्क्रीड में मस वुड़ करते हैं चाहिए? but still I make my time out I go to like at least twice in a week and you can still feel that you have to take time, time doesn't happen to anyone but it's not a big thing for your mental health because at the end of the day all the time is that it will go away but what stays with you is your mental health your physical health and your spirit so are you confirmed that Dhyan Kakh is giving you the peace and I took off Monday my office usually I took off because I know that I will balance in my professional life and in my personal life if I grow professionally I will earn a lot of money but I know that I am not happy at the back of the day because I know that I have to keep both of them and I will grow professionally so do you have to give some fees in this Dhyan Kakhs you have to pay nothing what is the process to do? If someone has a Hindi and English language so I would like to talk about it in Hindi in this Dhyan Kakhs you have to keep your mind and keep your mind and mistakes and keep your mind going whatever you are doing is that I am unaware of myself, I am not going there so I am not going to know but when I am going to go I will know that I will be able to know that if I am going to go यहां पर कोई भी जा सकते हैं बच्चा बड़ा बुड़ा कोई जा सकते हैं जैसा कि इनों ने बताया कि यह ग्रेटर फइदाबाद में पानी रोड के पास और बहुत सिंपल रूट है कुछ फीस आपको पेंडी करना आप जाओगे आपने एंटर किया वहां पर बॉत सरे व इसका क्या जिंदगी में हमारी इंपोर्टेंस है हम इनको क्यो अपनी लाइफ में गें करना है हम सब को बता है अच्छा इंसान बनने है सब को पता होती है बट हम चीज़े बूल चुके है यह जस्ट रिवाइज इंग इपक्त्स अगे तो हमारा मकसद है लोगों को अवे इस साल के अंदर जैसे कि आपके फेस्पाइब में देख सकता हूं कि बड़ा ही धहर बड़ी सांत लग रहे हैं तो आगे आने वाली पीडी को आने वाले लोगों को आपने काफी कुछ समझाया हुगा तो अपना एक्स्प्रियेंस सेयर कर सकते हैं मारी दर्स्टों के साथ सब बच्चों को जैसे हम स्कूल में जाते हैं हुमेन टी अलोंपियार दी करवाने बहां भी हम बच्चों को बहुत अच्छे से समझाते हैं और मानवता कि उपर जू आजकल बच्ची इतने वह हो रहे हैं इतने फसे पड़े हैं उनको अच्छा इंसान बनने के लिए उनक नहीं जी हमें वह दर्म नहीं चाहिए तो कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई आसा हम धर्म को कर रहे हैं कुछ लोगों के दिलों में यह खयाल आएगा जैसा आपको हमने पहले भी बताया कि we are not biased to any religion, caste, community, किसी जाती को धर्म को लेकर निश्पेक्षता हो है यहाँ पर किसी तरहीके का भी हम भू नहीं करते हैं कि आप इस धर्म को फॉलो कीज़े हम मारे लिए मानव धर्म ही सबसे सबसे बड़ी बात आपके कहने की यह कि ध्या कि अवाँ मानव झाल बात आपके कहने के कुछ झाल खर्म का झाल गॉलो कि वहाँ आपके कहने इज जाए पक्षाव में लिएवे से लगलो का लॉट की बताते हैं कि दो